A Pact with the Sun, lesson five, Tansen Hindi summary. Tansen जो कि अपने माँ बाप की इकलौती संतान था, बहुत ही शरारती और प्रतिभावान था। वह पक्षियों और जानवरों की आवाज़ों का पूर्ण रूप से नकल कर सकता था। एक बार उसने स्वामी हरिदास के यात्री समूह को चीते की तरह दहाड़कर डराने की कोशिश की। स्वामी हरिदास के अलावा सभी डर गए। स्वामी हरिदास ने उसका शिष्य के रूप में चुनाव कर लिया। उसने 11 वर्षों तक संगीत का परीक्षण दिया। तब वह मोहम्मद घोष एक पवित्र आदमी के साथ रहा। बाद में उसने हुसैनी, जो कि रानी मृगनयनी के दरबार में एक महिला थी, से शादी कर ली। बाद में वह अकबर के दरबार में शामिल हो गया। अकबर के दरबार में वह बहुत प्रसिद्ध हो गया। उसके विरोधी उससे बहुत ईर्ष्यालु हो गए और उससे राग दीपक गवाया। लेकिन उसने अपनी पुत्री और उसकी सहेली को राग दीपक का प्रभाव कम करने के लिए राग मेघ गाना सिखा दिया था। इस प्रकार वह राग दीपक के दुष्प्रभावों से बच पाया।
इसी प्रकार और भी चैप्टर्स की हिंदी समरी हमारे चैनल पर अपलोडेड है तो चैनल को चेक करना मत भूलिएगा। और ऐसे ही इंटरेस्टिंग एजुकेशन से रिलेटेड वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कीजिए ताकि फ्यूचर में एजुकेशन से रिलेटेड वीडियो आपसे मिस ना हो।